Welcome to Vishal Jihuli. आज का ये वीडियो हमारा theory of equation का वीडियो नंबर वन होने वाला है, जिसमें हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट basic concept समझेंगे theory of equation के बारे में। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये वीडियो BSc Maths के ऑनर्स, जनरल और सब्सिडरी हर एक स्टूडेंट के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। साथ ही अगर आपने कोई vocational course ले रखा है, अगर आप कोई vocational course कर रहे हैं और अगर आपके syllabus में theory of equation है तो भी ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। चलिए सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि कौन-कौन से टॉपिक आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो जो टॉपिक हमारा सबसे पहला टॉपिक होने वाला है वो है कि equation क्या होता है, वेरिएबल क्या होता है और कांस्टेंट क्या होता है, ये हम लोग समझेंगे। उसके बाद हम लोग समझेंगे कि पोलिनोमियल क्या होता है, पोलिनोमियल क्या होता है और उसका कुछ एग्जाम्पल भी समझेंगे। उसके बाद फिर हम लोग देखेंगे कि पोलिनोमियल equation किसको बोला जाता है, पोलिनोमियल और पोलिनोमियल equation में अंतर क्या होता है, ये हम लोग समझेंगे। फिर हम लोग देखेंगे कि डिग्री ऑफ पोलिनोमियल equation क्या होता है, यानी कि बोला जाता है कभी कि हाँ को-, कोई पोलिनोमियल equation 5 डिग्री का है, कोई पोलिनोमियल equation का डिग्री 2 है, तो वो क्या होता है और कैसे हम लोग डिटरमाइन करते हैं किसी भी पोलिनोमियल equation का डिग्री, ये हम लोग समझेंगे। फिर हम लोग देखेंगे कि different name for different degree of equations, यानी कि कोई भी equation दिया हुआ है या फिर कोई भी पोलिनोमियल equation दिया हुआ है, उसका अलग-अलग डिग्री के लिए अलग-अलग क्या-क्या नाम दिया जाता है। जैसे आपने पढ़ा होगा क्लास टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ, हर एक क्लास में पढ़ा होगा कि पोलिनोमियल equation का जैसे लीनियर होता है, क्वाड्रेटिक होता है, बाई क्वाड्रेटिक होता है, वैसे ही बहुत सारे जो हम लोग डिस्कस करेंगे जो कि BSc Maths Honours में पूछा जाएगा। चलिए उसके बाद हम लोग जो लास्ट का दो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि ये जो तो, दो टॉपिक है इसका BSc Maths में बहुत ज़्यादा यूज है। हम लोग पढ़ेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ equations, मतलब equation को किस किस तरह से क्लासीफाई करते हैं, किस किस तरह से हम लोग उसको डिवाइड करते हैं। और उसके बाद हम लोगों को पढ़ना है रूट ऑफ equation, यानी कि कोई भी अगर equation दिया हुआ है उसका रूट हम लोग कैसे निकालते हैं और उसका रूट क्या होता है, ये हम लोग डिस्कस करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक छोटा सा क्वेश्चन पूछना चाहूँगा कि what is the polynomial equation of fifth degree known as. कोई पोलिनोमियल equation जिसका डिग्री 5 होता है उसको क्या बोला जाता है? अगर आपको आंसर पता है तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, बाकी आपको इसका आंसर वीडियो के बीच में ही मिल जाएगा। चलिए सबसे पहले हम लोग फर्स्ट टॉपिक को स्टार्ट करते हैं, equation क्या होता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे आपको इसका डेफिनेशन दिया हुआ है, equation is a statement that asserts the equality of two expressions that are connected by equal sign. Equation क्या होता है? एक मैथमेटिकल स्टेटमेंट होता है जो कि असर्ट करता है, बताता है दो दो एक्सप्रेशंस का, दो मैथमेटिकल एक्सप्रेशंस का इक्वालिटी। तो मैथमेटिकल एक्सप्रेशन क्या होता है ये आपको समझना होगा। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं कि two x plus three y दिया हुआ है, इसको हम लोग बोलते हैं मैथमेटिकल एक्सप्रेशन। और यहाँ पे जैसे कुछ भी दिया हुआ है, जैसे 5 दिया हुआ है, 6 दिया हुआ है, कुछ भी दिया हुआ है, इसको भी हम लोग मैथमेटिकल एक्सप्रेशन कुछ हद तक बोल सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि एक तो हमारा two x plus three y है और एक, एक तरफ हमारा 5 है। तो दो तरह का जो मैथमेटिकल एक्सप्रेशन है उसको अगर हम लोग इक्वालिटी साइन से डिनोट कर देते हैं, मतलब बीच में इक्वल साइन लगा देते हैं, तो उसको equation बोला जाता है। जनरली आप समझ सकते हैं कि कोई भी अगर हमारा पॉलिनोमियल equation जैसे दिया हुआ है उसमें अगर इक्वल साइन लग गया तो वो हमारा equation बोल सकते हैं, हम उसको equation बोल सकते हैं। चलिए कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ है, an equation is a combination of variables and constant. आप देखेंगे कि कोई भी equation होता है तो उसमें कुछ वेरिएबल और कुछ कांस्टेंट जरूर होता है। कोई भी equation ऐसा नहीं है कि जिसमें कोई वेरिएबल ना हो या फिर कोई कांस्टेंट ना हो। जैसे कि आप यहाँ पे देखेंगे फर्स्ट वाला जो हमारा एग्जाम्पल था five x equal to ten, तो यहाँ पे आप देखेंगे कि five x equal to ten जो है उसमें हमारा फाइव कांस्टेंट है और एक हमारा टेन कांस्टेंट है, बाकी जो हमारा एक्स है वो हमारा वेरिएबल है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कुछ कांस्टेंट भी है और कुछ हमारा जो वेरिएबल भी है। तो equation जो भी होता है उसमें वेरिएबल और कांस्टेंट दोनों आते हैं। तो अब बात आती है कि वेरिएबल क्या होता है और कांस्टेंट क्या होता है। तो वेरिएबल का डिफिनीशन होता है, variable is generally an unknown value in an equation. मतलब कोई भी equation अगर दिया हुआ है उसमें कुछ वैल्यू है जो कि अननोन है, जो जिसको हम नहीं जानते हैं, जिस वैल्यू को हमको निकालना है उस equation के थ्रू, तो उसको बोला जाता है वेरिएबल। जैसे कि यहाँ पे आप देखेंगे जो हमारा थर्ड वाला एग्जाम्पल है five x plus six y plus nine z equal to four, यहाँ पे आप देखेंगे तो एक्स वाई जेड इसका वैल्यू हमें पता नहीं है, तो इसीलिए हम कह देंगे कि एक्स वाई जेड क्या है, वेरिएबल है। जनरली हम लोग वेरिएबल को एक्स वाई जेड वगैरह से ही डिनोट करते हैं। तो और यहाँ पे जो देखेंगे कि फाइव सिक्स और नाइन ये जो हमारा तीन चीज़ दिया हुआ है इसका वैल्यू कांस्टेंट है, इसको कांस्टेंट बोला जाता है। कांस्टेंट का भी डिफिनीशन हम लोग साथ में पढ़ लेते हैं। Constant is a known quantity in an equation whose value can not be change. मतलब कांस्टेंट क्या होता है, कोई भी equation में कुछ वैसा चीज़ दिया हुआ है जिसका वैल्यू हम चेंज नहीं कर सकते हैं, उसको कांस्टेंट बोला जाता है। जैसे कि यहाँ फर्स्ट equation में आपको दिया हुआ था five x equals to ten, तो अगर हम देखेंगे तो फाइव एक्स इक्वल्स टू जो टेन दिया हुआ था, तो यहाँ पे फाइव और टेन जो ऐसा नंबर है जिसका वैल्यू हम कभी भी चेंज नहीं कर सकते हैं। लेकिन जो हमारा x दिया हुआ था तो x का वैल्यू हर एक equation के लिए अलग अलग equation के लिए अलग अलग आ सकता है। हो सकता है इस equation five x equal to ten को जब सोल्व करेंगे तो यहाँ पे हमारा जो x का वैल्यू टू आ रहा है, और यहीं पे हम अगर कोई दूसरे equation जैसे seven seven x equals to two दिया हुआ है तो यहाँ पे जो x का वैल्यू आएगा वो हमारा आएगा टू बाई सेवन। तो आप देख रहे हैं कि अलग अलग equation के लिए अलग अलग x का वैल्यू आ रहा है, तो इसीलिए हम x को बोलते हैं वेरिएबल, मतलब x का वैल्यू वेरी कर रहा है, अलग अलग आ रहा है अलग अलग equation के लिए। और जो y हमारा, जो यहाँ पे हमें फाइव टेन ये सब दिया हुआ है, इसको बोलते हैं कांस्टेंट, मतलब फाइव टेन ये सब का वैल्यू कभी भी चेंज नहीं होगा।
होप आपको ये चीज़ समझ में आ गया होगा। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, हम लोग समझते हैं पोलिनोमियल क्या होता है। तो पोलिनोमियल क्या होता है? An expression having only one type of variables each having different power. मतलब कोई भी एक्सप्रेशन है, मैथमेटिकल एक्सप्रेशन है, जिसमें एक ही तरह का वेरिएबल होगा और हर एक वेरिएबल का अलग-अलग पावर होगा, तो उसको बुलाया जाता है पोलिनोमियल। जैसे यहाँ पे आप देखेंगे कि a x equals to b दिया हुआ है, यहाँ पे दिया हुआ है a x equals to b. तो ए एक्स इक्वल्स टू जो बी दिया हुआ है इसमें सिर्फ और सिर्फ एक वेरिएबल है जिसको बोला जाता है एक्स। तो एक ही तरह का वेरिएबल है और इसका अलग-अलग पावर है, मतलब यहाँ पे इसका पावर वन है, तो इसको क्या बोला जाएगा, ये हमारा पोलिनोमियल है। फिर जैसे यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे हमें दिया हुआ है a x cube plus b x square plus c x plus d. तो यहाँ पे जो हमारा वेरिएबल है एक ही तरह का वेरिएबल है एक्स और उसका अलग-अलग पावर है, जैसे इसका पावर है थ्री, टू और वन। यहाँ पे सी एक्स जो है एक्स का पावर कुछ भी नहीं है, मतलब यहाँ पे एक्स का पावर वन है। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि ये एक ऐसा एक्सप्रेशन है जिसमें सिर्फ और सिर्फ एक ही तरह का वेरिएबल है और हर एक वेरिएबल का अलग-अलग पावर है, मतलब एक ही तरह का वेरिएबल है उसका अलग-अलग पावर है, तो इसी को हम लोग पोलिनोमियल बोलते हैं। जैसे एक और मैं आपको एग्जांपल देना चाहूँगा, जैसे टू एक्स प्लस, जैसे टू एक्स स्क्वायर मैं ले रहा हूँ plus three x equals to zero, sorry equals to zero यहाँ पे नहीं होगा, अगर इक्वल हम साइन लगा देंगे तो फिर equation बन जाएगा। जैसे two x plus two x square plus three x है, ये हमारा क्या हो जाएगा, एक पोलिनोमियल हो जाएगा। जैसे यहाँ पे मैं बोलूँ three x, three x cube plus five x square plus यहाँ पे टू, ये हमारा क्या है, ये भी एक पोलिनोमियल है। मतलब कोई सा भी एक्सप्रेशन दिया हो जिसमें एक ही तरह का वेरिएबल दिया हो, मतलब यहाँ पे एक्स है तो यहाँ पे भी एक्स होना चाहिए। जैसे यहाँ पे अगर इस equation, इस पोलिनोमियल में हम देखें तो यहाँ पे एक्स है तो यहाँ पे भी एक्स और यहाँ पे भी एक्स। आप कहेंगे कि टू के साथ एक्स यहाँ पे नहीं लगा हुआ है, यहाँ पे आप कहेंगे टू के साथ एक्स नहीं लगा हुआ है, तो भाई इसके साथ भी एक्स लगा हुआ है। जैसे टू के साथ एक्स का पावर जीरो लगा हुआ है, इसलिए एक्स का पावर जीरो तो वन होता है, इसलिए टू इंटू वन मतलब टू लिखा गया है। तो आशा है आपको ये चीज़ समझ में आया होगा। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, हम लोग देखेंगे standard form of a polynomial. कोई भी पोलिनोमियल होता है तो उसका स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होता है और उसको कैसे लिखते हैं। तो a polynomial written in such a way that the variables are arranged in descending order of their powers is called the standard form of a polynomial. मतलब अगर कोई भी पोलिनोमियल है उसके वेरिएबल के हम डिक्रीजिंग ऑर्डर में उसको लिखें तो उसको बोला जाता है standard form of a polynomial. जैसे कि यहाँ पे आप देखेंगे तो पहला हमें जो एग्जाम्पल में दिया हुआ है five x square plus two x plus three, तो यहाँ पे आप देखेंगे जो वेरिएबल एक्स है उसका पावर टू है। यहाँ पे आप देखेंगे तो वेरिएबल जो हमारा एक्स है उसका पावर वन है, और यहाँ पे जो देखेंगे थ्री के साथ जो वेरिएबल एक्स है उसका पावर कुछ नहीं है, मतलब जीरो है। यहाँ पे एक्स का वैल्यू कुछ भी नहीं है, मतलब एक्स है ही नहीं, तो एक्स का पावर यहाँ पे जीरो है। तो हम देख रहे हैं सबसे पहले पावर टू आया था, फिर पावर वन और फिर हमारा पावर जीरो।
तो इसका मतलब जो वेरिएबल का पावर है वो डिक्रीजिंग ऑर्डर में है, तो इसको क्या बोला जाएगा कि पोलिनोमियल हमारा स्टैंडर्ड फॉर्म में है। ये आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है ये कॉन्सेप्ट, क्योंकि ये आपको कॉन्सेप्ट बार बार यूज होगा जब भी आप, अ, कभी भी स्टैंडर्ड फॉर्म निकालना होगा तो। और जनरल फॉर्म क्या होता है, तो जनरल फॉर्म कोई भी स्टैंडर्ड फॉर्म में अगर हम जनरल फॉर्म लिखते हैं, जनरल स्टैंडर्ड फॉर्म जो होता है वो होता है f x equals to a naught x का power n plus a one x का power n minus one plus a two x का power n minus two plus ये हमारा कहाँ तक जाएगा, तो a n minus one x plus n O a n, तो ये हमारा यहाँ तक जाएगा। तो ये हमारा क्या होता है, standard form of a polynomial equation होता है। चलिए एक चीज़ और आपको और समझना होगा स्टैंडर्ड फॉर्म पॉलिनोमियल equation में ही कि जो फर्स्ट टर्म होता है, कोई भी स्टैंडर्ड फॉर्म पॉलिनोमियल का जो फर्स्ट टर्म होता है उसको बोला जाता है लीडिंग टर्म, और जो उसके कोएफिशिएंट होता है उसको बोला जाता है लीडिंग कोएफिशिएंट। जैसे कि मैं यहाँ पे बता दूँ two x square plus three x plus six जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया, तो यहाँ पे आप देखेंगे जो हमारा एक्स स्क्वायर है तो एक्स स्क्वायर को बोला जाएगा लीडिंग टर्म। एक्स जो हमारा जो फर्स्ट टर्म होता है उसको लीडिंग टर्म बोला जाता है, मतलब टू एक्स स्क्वायर पूरा को लीडिंग टर्म बोला जाएगा, और जो टू हमारा होगा ना, जो लीडिंग टर्म का कोएफिशिएंट होगा उसको बोला जाएगा लीडिंग कोएफिशिएंट। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं, पोलिनोमियल equation क्या होता है। तो कोई भी पोलिनोमियल है अगर उसमें इक्वल इक्वल का साइन लग जाता है तो उसको पोलिनोमियल equation बोला जाता है। जैसे कि यहाँ पे आप देखेंगे कोई polynomial a x plus b हमें दिया हुआ था, और अगर उसमें हम लोग इक्वल का साइन लगा के यहाँ पे जीरो लिख दिए तो वो हमारा क्या हो गया, वो हमारा पोलिनोमियल equation हो गया। यहाँ पे आप देखेंगे जो सेकेंड हमारा एग्जाम्पल है five x square plus two x, यहाँ पे पहले से पोलिनोमियल equation था। मान लीजिए यहाँ पे five x square plus two x जो हमारा पहले से पोलिनोमियल equation था, इसको हम किसके बराबर कर दिए, तो थ्री के बराबर अगर कर दिए यहाँ पे, तो हम क्या बोलेंगे कि ये हमारा एक पोलिनोमियल equation हो गया। मतलब कोई भी पोलिनोमियल equation को पोलिनोमियल को ही पोलिनोमियल equation में चेंज किया जाता है। चलिए इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। आगे हम लोग को पढ़ना है डिग्री ऑफ ए पोलिनोमियल या फिर पोलिनोमियल equation. कोई भी पोलिनोमियल है या फिर पोलिनोमियल equation है उसका डिग्री किसको बोला जाता है। तो the highest power of a polynomial और polynomial equation is called its degree. कोई भी पोलिनोमियल दिया हुआ है या फिर पोलिनोमियल equation दिया हुआ है, उसका जो हाईएस्ट पावर होता है उसी को उस पोलिनोमियल या फिर पोलिनोमियल equation का डिग्री बोला जाता है। जैसे कि मैं यहाँ पे एग्जांपल में बता दूँ, जैसे x square plus five x plus two यहाँ पे हमें दिया हुआ है इक्वल्स टू जीरो। मान लीजिए ये हमें कोई पोलिनोमियल equation दिया हुआ है, तो हम यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि x का हाईएस्ट पावर यहाँ पे टू है, इसीलिए जो हमारा मतलब जो x हमारा वेरिएबल है और वेरिएबल का हाईएस्ट पावर टू है, तो इसका जो डिग्री होगा वो भी हमारा टू हो जाएगा।
ठीक वैसे ही जैसे यहाँ पे आप देखेंगे फाइव एक्स का power four plus four x cube plus nine equals to zero, जो हमें पोलिनोमियल equation दिया हुआ है। यहाँ पे आप देखेंगे कि जो हमारा वेरिएबल x है उसका पावर हाईएस्ट पावर यहाँ पे फोर है, तो इसीलिए हम बोलेंगे कि इस पोलिनोमियल equation का जो डिग्री है वो हमारा फोर होगा। बात करते हैं अगर पोलिनोमियल के बारे में, जैसे यहाँ पे दिया हुआ है हमको two x, two x plus three y, जैसे यहाँ पे हम देखेंगे टू एक्स प्लस थ्री अगर दिया हुआ है तो हम यहाँ पे कह रहे हैं कि जो x है हमारा उसका हाईएस्ट पावर वन है। तो अगर x का हाईएस्ट पावर वन है, यहाँ पे कुछ भी नहीं है मतलब वन है, तो इसका पोलिनोमियल जो होगा इसका डिग्री हो जाएगा वन। चलिए अब हम लोग बात करते हैं कि कोई भी डिग्री होता है पोलिनोमियल equation का तो उसका नेम क्या होता है। तो अगर कोई पोलिनोमियल equation है जिसका डिग्री वन है उसको बोला जाता है लीनियर। अगर पोलिनोमियल equation का डिग्री टू है उसको बोला जाता है क्वाड्रेटिक। ये सब तो आपने टेंथ क्लास में भी पढ़ा होगा। अगर आपको डिग्री थ्री दिया हुआ है तो वो होता है क्यूबिक। अगर डिग्री फोर है तो उसको बोला जाता है बाई क्वाड्रेटिक। और ये दो चीज़ आपने नहीं पढ़ा होगा कि अगर आपको कोई भी पोलिनोमियल equation दिया हुआ है जिसका डिग्री फाइव है उसको बोला जाता है क्विंटिक, और जिसका डिग्री अगर सिक्स है तो उसको बोला जाता है सेक्स्टिक। तो ये दोनों आपने नहीं पढ़ा होगा शायद, लेकिन बाकी सब आपने क्लास टेंथ में ही पढ़ लिया होगा। चलिए उसके बाद अगर हम लोग नेक्स्ट बात करें क्लासिफिकेशन ऑफ equation, तो equation को क्लासीफाई हम लोग दो तरह से कर सकते हैं, कोई भी equation हो या फिर पोलिनोमियल equation हो। हम लोग ज़्यादातर जो इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं वो सब मतलब जो भी चीज़ हम लोग पढ़ेंगे ज़्यादातर पोलिनोमियल equation ही पढ़ेंगे। तो इसीलिए मैं समझ रहा हूँ कि पोलिनोमियल equation हर बार बोलना या फिर हर बार लिखना कोई ज़रूरी नहीं है। तो क्लासिफिकेशन हम लोग दो तरह से कर सकते हैं, सबसे पहले कोएफिशिएंट के बेसिस पे और दूसरा हम लोग जो क्लासिफिकेशन कर सकते हैं कंप्लीटनेस के बेसिस पे। याद रखिएगा ये आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है नेक्स्ट वीडियो के लिए। चलिए अगर हम लोग बात करें कोएफिशिएंट के बेसिस पे तो पोलिनोमियल equation कोएफिशिएंट के बेसिस पे दो तरह का होता है, न्यूमेरिकल equation और दूसरा होता है अलजेब्रिक equation. और अगर हम लोग कंप्लीटनेस के बेसिस पे बात करें तो एक होता है कंप्लीट equation और दूसरा होता है इनकम्प्लीट equation. यहाँ पे आप I N लगा लीजिएगा, इनकम्प्लीट equation होता है। तो यहाँ पे हम समझेंगे सबसे पहले न्यूमेरिकल equation क्या होता है। A equation is said to be numerical if it contains numerical coefficient of variables. कोई भी अगर equation दिया हुआ है, अगर उसका जो कोएफिशिएंट है वो न्यूमेरिकल है तो उसको बोला जाएगा न्यूमेरिकल equation. जैसे यहाँ पे हम बोले कि two x square plus three x अगर हमको दिया हुआ है, कोई भी polynomial equation equals to five, तो अगर हमको कोई भी पोलिनोमियल equation ऐसा दिया हुआ है तो हम यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि जो वेरिएबल है उसका कोएफिशिएंट हमारा नंबर है, यानी कि न्यूमेरिकल है, तो इसको हम बोलते हैं न्यूमेरिकल equation. मतलब कोई भी अगर equation दिया हुआ है जिसका जो कोएफिशिएंट है, हर एक वेरिएबल का कोएफिशिएंट हमारा कोई नंबर होना चाहिए, तो उसको न्यूमेरिकल equation बोला जाता है। बात करते हैं अगर अलजेब्रिक की, तो a equation is said to be algebraic if it contains algebraic coefficient of variables. अगर कोई भी equation है जिसका जो कोएफिशिएंट है वो अलजेब्रिक है, जैसे यहाँ पे a x square plus b x equals to अगर हमें सी दिया हुआ है, तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि जो हमारा वेरिएबल है उसका जो कोएफिशिएंट है वो क्या है, तो वो नंबर हमारा नहीं है, वो कोई अल्फ़ाबेट है। तो इसीलिए इसको हम क्या चीज़ बोलेंगे, तो इसको बोलेंगे अलजेब्रिक पोलिनोमियल equation या फिर अलजेब्रिक equation. चलिए अगर बात हम लोग आगे करें तो अब कंप्लीटनेस के बेसिस पे दो तरह का होता है, कंप्लीट equation और इनकम्प्लीट। तो सबसे पहले कंप्लीट equation क्या होता है, a equation is said to be complete if each powers of variable with its degree is represented in that equation. अगर कंप्लीट कोई equation तब बोला जाएगा जब उसका हर एक पावर, मतलब जो भी वेरिएबल होगा उसका डिक्रीजिंग ऑर्डर में हर एक पावर उस equation में प्रेजेंट हो, तो उसको बोला जाएगा कंप्लीट equation. जैसे यहाँ पे आप देखेंगे two x square plus five x plus six equals to zero दिया हुआ है, तो हम यहाँ पे देखेंगे जो हाईएस्ट पावर है इसका टू है, तो इसका जो पावर वन है वो भी दिया हुआ है, और यहाँ पे एक्स का पावर जो यहाँ पे जीरो है वो भी दिया हुआ है। तो हम क्या बोलेंगे कि ये जो हमारा equation है वो कंप्लीट equation है। ठीक वैसे ही यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे तो यहाँ पे देखेंगे जो हाईएस्ट पावर है इसका फोर है, मतलब इसका पोलिनोमियल equation का डिग्री फोर है। यहाँ पे देखेंगे तो डिग्री थ्री है, यहाँ पे डिग्री टू है, यहाँ पे डिग्री वन और यहाँ पे डिग्री जीरो है। मतलब ये डिक्रीजिंग ऑर्डर में है और हर एक डिग्री, मतलब जो हाईएस्ट डिग्री है उसके बाद हर एक जो वेरिएबल का कोई वेरिएबल का जो पावर है वो डिक्रीजिंग ऑर्डर में लास्ट यहाँ से फोर से लेके जीरो तक है। तो इसीलिए हम कह सकते हैं क्या कि ये जो हमारा equation है पोलिनोमियल equation, ये हमारा कंप्लीट पोलिनोमियल equation है। चलिए इनकम्प्लीट की अगर बात करें तो equation is said to be incomplete if at least one power of variable within its degree is not represented in that equation. अगर कोई भी पोलिनोमियल equation दिया हुआ है तो अगर उसके जितना भी डिग्री है उसमें से कम से कम एक भी वैसा पावर जरूर है जो कि इसमें रिप्रेजेंट नहीं किया गया, तो बोला जाएगा कि ये इनकम्प्लीट है। जैसे यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे इसका पावर फोर है, यहाँ पे इसका पावर थ्री है, और ये पावर टू, ये पावर वन और ये पावर हमारा कितना है तो जीरो है। तो हम यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि इसका हर एक पावर यहाँ पे प्रेजेंट है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन अगर हम लोग बोले कि इस वन को हम लोग गायब कर दें तो यहाँ पे हम देखेंगे कि इसका जो डिग-, जीरो डिग्री वाला था वो हमारा गायब हो चुका है, तो ये हो जाएगा इनकम्प्लीट। मतलब अगर कोई भी पोलिनोमियल equation दिया हुआ है जिसमें कुछ भी अगर प्रेजेंट नहीं है, कुछ भी एक्स का कोई भी पावर उसके डिग्री के अंदर में प्रेजेंट नहीं है, तो उसको इनकम्प्लीट बोला जाएगा। मैं आपको एक और एग्जांपल देकर समझा रहा हूँ। जैसे यहाँ पे बोलेंगे two x square equals, equals to three, तो यहाँ पे हम देख रहे हैं एक्स स्क्वायर तो है, लेकिन यहाँ पे, अ, कुछ एक्स होना चाहिए था और यहाँ पे एक कांस्टेंट टर्म होना चाहिए था, मतलब एक्स का पावर जीरो होना चाहिए था, तो वो दोनों यहाँ पे प्रेजेंट नहीं है, तो हम लोग बोलेंगे इनकम्प्लीट। मैं आपको एक और एग्जांपल दे रहा हूँ। जैसे कि यहाँ पे हम देखेंगे, अगर हम बोले three x square plus two x equals to, अगर यहाँ पे, हम्म, यहाँ पे मैं three x square equals to two, यहाँ यहीं पे मैं दे दे रहा हूँ three x square equals to two. तो यहाँ पे देखेंगे कि ये हमारा जो क्या है, ये हमारा यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, मतलब एक्स का पावर क्या है, वेरिएबल का पावर टू है, तो यहाँ पे पावर वन भी, वेरिएबल का पावर वन भी होना चाहिए जो इसमें प्रेजेंट नहीं है, और वेरिएबल का पावर जीरो भी होना चाहिए जो कि यहाँ पे प्रेजेंट है। यहाँ पे कुछ नहीं है, मतलब एक्स का पावर जीरो है। तो यहाँ पे वेरिएबल का पावर वन जो है वो इसमें एब्सेंट है, तो ये बोला जाएगा इनकम्प्लीट। हाँ, अब हम लोगों को एक चीज़ और समझना होगा कि कोई भी पोलिनोमियल इक्वेशन अगर इनकम्प्लीट है तो उसको कंप्लीट कैसे बनाएंगे। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो हमें पोलिनोमियल इक्वेशन दिया हुआ है two x square plus five x plus six equals to zero, तो ये हमारा कंप्लीट है। लेकिन अगर हम बोले two x cube plus nine x square plus two equals to zero, अगर कोई पोलिनोमियल इक्वेशन हमें दिया हुआ है तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि एक्स वाला जो टर्म है वो मिसिंग है। तो इसको हम कंप्लीट कैसे बनाएंगे, तो कंप्लीट बनाने के लिए हम लोग जो एक्स वाला टर्म मिसिंग है तो एक्स के साथ हम लोग जीरो कोएफिशिएंट यहाँ पे ऐड कर देंगे, तो ये हमारा कुछ इस तरह का बन जाएगा। और यहाँ पे जैसे लिखा हुआ है तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये कंप्लीट हो जाएगा। एक और तरीका से मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। जैसे यहाँ पे, जैसे यहाँ पे आप देखेंगे five x square plus six equals to zero, कोई पोलिनोमियल इक्वेशन हमें ऐसा दिया हुआ है, तो हम यहाँ पे देख रहे हैं जो एक्स का टर्म है वो मिसिंग है, एक्स नहीं है इसमें, तो हम यहाँ पे एक्स ऐड करेंगे, एक्स को रिप्रेजेंट करेंगे, तभी जाके हमारा जो पोलिनोमियल इक्वेशन कंप्लीट होगा। तो यहाँ पे एक्स के साथ कुछ भी नहीं है, मतलब जीरो एक्स यहाँ पे ऐड कर देंगे, plus six equals to zero. अब यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जो हमारा एक्स स्क्वायर का भी, एक्स स्क्वायर भी है यहाँ पे, एक्स भी है और यहाँ पे कांस्टेंट टर्म भी है, मतलब एक्स का पावर टू भी है, एक्स का पावर वन भी है और एक्स का पावर जीरो भी है। तो ये हम कह सकते हैं कि इस इक्वेशन को हम लोग क्या किए, यहाँ पे इसको हम लोग कंप्लीट बना दिए। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, क्योंकि आगे जब मैं आपको सिमेट्रिक डिवीजन पढ़ाऊंगा तो उसमें मैं आपको बताऊंगा कि कोई भी इक्वेशन को कंप्लीट बनाना है तो वहाँ पे आपको इसका यूज पड़ जाएगा। चलिए उसके बाद हम लोग देखेंगे सॉल्यूशन या फिर root of a equation. Solution या फिर रूट क्या होता है कोई भी पोलिनोमियल इक्वेशन का, तो a value that satisfies a given equation by taking place of variables is said to be solution और root of the given equation. कोई भी अगर इक्वेशन दिया हुआ है तो उसमें अगर हम लोग कुछ भी वैल्यू पुट कर रहे हैं जो कि उस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है, उस इक्वेशन के वेरिएबल को सेटिस्फाई कर रहा है, तो बोलेंगे कि वो क्या है, उस इक्वेशन का रूट है। जैसे यहाँ पे two x plus six, first वाला जो मैं एग्जाम्पल यहाँ पे ले रहा हूँ, two x plus six equals to zero दिया हुआ है। तो यहाँ पे आप देखेंगे अगर यहाँ पे हम एक्स के जगह पर, यहाँ पे एक्स के जगह पर अगर थ्री पुट कर दे, माइनस थ्री, तो यहाँ पे टू इंटू माइनस थ्री और प्लस सिक्स, तो ये कितना आ रहा है, तो माइनस सिक्स और प्लस सिक्स, जिसका वैल्यू आ रहा है जीरो। तो इसको हम बोल देंगे कि माइनस थ्री क्या है, x equals to minus three इस इक्वेशन का रूट है या फिर सॉल्यूशन है। ठीक वैसे ही हम यहाँ पे देखेंगे x square minus five x plus six equal to zero दिया हुआ है। तो अगर इस equation में हम लोग टू या फिर थ्री दोनों में से कोई एक भी वैल्यू पुट करते हैं तो ये equation को सेटिस्फाई कर रहा है। इसका मतलब क्या हुआ, टू और थ्री दोनों इस equation का रूट है या फिर सॉल्यूशन है। चलिए बात कर लेते हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट की। अगर कोई भी हमें equation दिया हुआ है जो कि टू डिग्री का है, यानी कि यहाँ पे a x square plus b x plus c equals to zero के फॉर्म में है, तो इसका रूट निकालने का सबसे अच्छा तरीका होता है और BSc Maths के लिए आपके लिए सबसे अच्छा तरीका यही होगा कि आप x equals to minus b plus minus under root b square minus four a c by two a, ये श्रीधराचार्य मेथड लगाएं और इससे आपको बहुत जल्दी रूट निकल के आ जाएगा। तो इस एक्सरसाइज में यानी कि जो आगे मैं आपको बताने वाला हूँ, तो उसमें जो भी आपको क्वेश्चन बनाना होगा, क्वेश्चन सॉल्व करना होगा, अगर उसका डिग्री टू होगा तो आप लोग डायरेक्टली इसी मेथड से बनाइएगा, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि ये मेथड, इस मेथड से आपको जो इमेजिनरी रूट्स भी निकल जाएगा, बाकी दूसरे किसी मेथड से आपको इमेजिनरी रूट्स निकल के नहीं आता है। तो चलिए अभी के लिए इतना ही। Thanks for watching. Video अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। आशा है आपको उस क्वेश्चन का आंसर भी मिल गया होगा जो कि मैंने आपको वीडियो के शुरू में पूछा था। और अगर आपको थोड़ा सा भी लग रहा है कि आपको मेरा चैनल हेल्पफुल है आपके लिए, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।